नमस्कार दूस्तों, मैसेल्फ सीमा सी, I hope आपसे बढ़े होंगे आज हम nutrition science के questions देखेंगे, जो previous exams में काफ़े important रह चुके हैं और ये questions जो हैं, ये बार बार पूछे गए हैं, हम ये भी देखेंगे कि ये questions कौन से exams में पूछे गए हैं तो question number जो हमारा first है, वो है कौन से राशाइन फलों को कृतिम रूप से पकाने में पर्यूग तो होते हैं यानि कि ऐसा कौन सा राशाइन है, ऐसा कौन सा chemical है, जिसका उप्योग फलों को artificial रूप से पकाने के लिए उप्योग किया जाता है ए उप्शन है, एन्थोफोन, बी उप्शन है, बेंजीन, सी उप्शन है, मेथेनॉल और डी उप्शन है, कैल्सियम कार्बोनेट तो हमें फलों को artificial तरीके से पकाने के लिए जिस chemicals के आउशकता पड़ती है, इसका हमारा answer number D जाएगा वो है हमें एन्थोफोन्स की ज़रुत पड़ती है, और कैल्सियम कार्बोनेट की ज़रुत पड़ती है, ये question DSSB PGT 2018 में पूछा गया question से, तो question number 1 का हमारा D right answer है अगला questions देखेंगे, question number 2 परिरक्सक जिसे हम preservatives बोलते हैं, जो रंगीन फलो के रसु में डाला जाता है, यानि कि जो option दे रिखे हैं, इसमें से ऐसा कौन सा preservatives है, जो रंगीन फलो के रसु में डाला जाता है, ताकि जो colors है, जो रंग है, वो आगे अलंबे time तक चल पाए, उसके लिए उसमें preservative डाला जाता है, A option है benzoic, अमलो होता है, B option है ascorbic, C option है sodium benzoid, D option है sodium beta bisulfate, DSSB PGT 2018 में पूछा गया question है, question number 2 का A right answer है, जो preservatives का हम उप्यो करते हैं, रंगीन फलो के रस को लंबे time तब बचाने के लिए, तो वो है benzoic अमलो का उप्यो किया जाता है, question number 2 का A right answer है, ठीक है, आगे देखेंगे अगला questions, question number 3 है, निम्मे लिखित खादे बदार्थों के glycemic index, जिसे हम GI value भी बोलते हैं, GI index भी बोला जाता है इसको, glycemic index 50% से अधिक है, यानि के ऐसे कौन से भोचे बदार्थे है, जिनकी GI value 50% से अधिक है, A option है, OARS, B option है, चावल, C option है, सेब, और D option सकरकंदी, E option केला, और F option है, राजमा, question number third का, जो हमारा right answer है, question number third का C right answer है, वो, कौन से भोचे बदार्थे, ऐसे हैं, जिनका glycemic index 50% से अधिक है, question number third का, हमारा C right answer है, अगर C हमारा right answer है, तो, कौन कौन से option हमारी सही हुए, question number B, चावल का जो glycemic index होता है, 50% से अधिक होता है, और सकरकंदी का glycemic index भी 50% से अधिक होता है, और E, केले का glycemic index भी 50% से अधिक होता है, तो, इसकी इसाब से, जो हमारा answer का है, वो, कौन सा हुए, question number third का, C right answer है, जो चावल है, इसका glycemic index भी 50% से अधिक होता है, सकरकंदी का अधिक होता है, और केले का glycemic index, 50% से अधिक होता है, ठीक है, अगला question देखेंगे, question number fourth देखेंगे, प्याज कारतेएं वक्त हमें किस कारण रोना आता है, जब हम प्याज कारते हैं, तो हमारे आंकों से जो आंसो निकलता है, वो, किसके कारण निकलता है, A option है उसमें Sulfur योगिक से निकलता है B option है Enzymes की किरिया से निकलता है C option है वासपसी Sulfur के उत्पन होता है उसमें इससे निकलता है या D option है सभी से ये question भी DSSB PGT 2018 में पूछा गया question से तो जब हम प्याज कारते हैं उसमें जो हमारे आसो निकलते हैं वो किसके कारण से निकलते हैं वो Sulfur योगिक के कारण से निकलते हैं क्योंकि जो हमारा प्याज होता है उसमें Sulfur पाए जाते हैं प्याज कारते हैं जो हमारे आँखों में से आसो निकलते हैं वो Sulfur योगिक के कारण आता है क्योंकि जो प्याज होता है उसमें सलफर्स पाया जाता है ठीक है अगला question देखेंगे question number five है चाई के उत्पादन में संबंधी चरुनों को सही करम में ब्योस्तित कीजिए ठीक है जब हम चाई का उत्पादन करते हैं यानि कि चाई पत्ती बनाते हैं तो उसके लिए हमें किस किस प्रोसेस से होकर गुजरना पड़ता है उसको step by step लगाना है पहले कौन सी किरिया करेंगे उसके बाद कौन सी करेंगे ठीक है तो question number 5 जो है इसमें जो हमारा सबसे पहला option आएगा सबसे पहले हम क्या करेंगे जो हमारा चाई पत्ती बनाते हैं उसके लिए सबसे पहले हम बीदरिंग प्रोसेस करेंगे ठीक है सबसे पहले बीदरिंग करेंगे और उसके बाद जो चाई के पत्तिया हैं उनको rolling करेंगे उनको roll किया जाएगा और फिर उनको fermentation किया जाएगा सी option शाही रहेगा फिर उसके बाद उनको fermentation किया जाएगा यानि कि उनको खमीरी की रिद किया जाएगा फर्मेंटेशन किया जाएगा उनमें फिर उसके बाद फाइरिंग प्रोसेस की जाएगी और फाइरिंग प्रोसेस करने के बाद सौटनिंग किया जाएगा और सौटनिंग करने के बाद हम उनको क्या करनेंगे blending करेंगे ठीक है blend करने के बाद last में जब वो पूरी तरीके से बन के तयार हो जाएगा तो उसके बाद हम उसके क्या करेंगे packaging करेंगे ठीक है तो question number 5 है ये quote के according कौनसा सही होगा सबसे पहले तो हमारा B आएगा B किसमें first है option number C में B first है तो इसका मत्तब हमारा जो answer हो B आएगा सबसे पहले हम बेटरिंग करेंगे उसके बाद हम D rolling करेंगे उसके बाद C fermentation करेंगे उसके बाद A firing करेंगे उसके बाद E sorting करेंगे और उसके बाद blending और packaging करेंगे ठीक है तो हमारा question number 5 है इसका right answer C होगा अगला questions देखेंगे question number 6 है सूची एक को सूची second के साथ सम्मलित करें question number 6 है सूची first को सूची second के साथ सम्मलित करें सूची first में alkaline carotinoids kumarin, lycopin और flavonides ऐसे वर्णग दिये है जो क्लिवाग पाय जाते है सूची second में गाजर, हालडी, cheese, परनीघर caffeine, tomatoes और laysोनती है ठीक है तो सूची एक में जो alkaline होते है यह किस में पाय जाते है caffeine में पाय जाते है ठीक है alkaline किस में पाय जाते है alkaline caffeine में पाया जाता है तो हम A को मिलाएंगे 4 से ठीक है A को 4 से मिलाएंगे तो हमारा first option ही सही हो जाता है A को जब हम 4 से मिलाते हैं तो हमारा first option सही हो जाएगा लेकिन फिर भी हम questions को सही से देखेंगे फिर carotinite किस में पाया जाता है करोटिनाइट गाजर में पाये जाते है कुमारीन किस में पाये जाते है कुमारीन हल्दी में पाये जाते है और लाइकोपीन किस में पाये जाते है लाइकोपीन टमाटर में पाये जाते है और फ्लेवोनाइट्स लहसून में पाये जाते है ठीक है फ्लैवोनाइट्स लहसून में पाया जाता है तो इसी अकोर्डिंग हमारा A का 4 हो जाएगा कैरोटीनाइट्स B एकाजर में पाया जाता है कुमारीन सेकिंड हल्दी में पाया जाता है और लाइकोफिन टामाटर में पाया जाता है और फ्लाइवुनाइट्स लहसून में पाया जाता है तो question number 6 का option number A right होगा अगला question देखेंगे question number 7 है फल तथा सबजी अच्छे स्रोध होते है निम्न मैंसे किसकी ठीक है जो फल सबजी होती है वो किस-किस रोध होती है A option है खनीज लवण, प्रोटीन तथा वसा के B option है कार्बोज, बिटामिन्स, खनीज लवण के और C option है खनीज लवण, बिटामिन्स और रेसों के D option है प्रोटीन, वसा और कार्बोज के question number 7 का हमारा C right answer है जो फल और सबजिया होते है वो किस के अच्छिस रोध होते है फल और सबजिया खनीज लवण, बिटामिन्स और रेसों के अच्छिस रोध होते है ठीक है जो फल एम सबजिया होते है वो खनीज लवण और बिटामिन्स रेसे के अच्छे सरोत होते हैं और ये questions कब पूछा गया है ये question पूछा गया है प्रवक्ता exam 2024 में पूछा गया है तो हम ये समझ लेते हैं कि जो फलो सब्जिया होते हैं वो कैसे अच्छे सरोत होते हैं खनीज लवन, बिटामिन स्वर रेसो के तो उत्तन स्वस्ती की प्राप्ती के लिए हमें क्या करना चाहिए अपने आहार में फलो सब्जू को सामिल करना चाहिए ये हमें स्वस्त निरोगी फूर्टिला एम चुस्त बनाई रखने में एहम भूमिका निभाते हैं इसमें बिटामीन्स एम खनीजलवन भरपूर मातरा में वपस्तित रहते हैं जो फल और सब्जिया होते हैं इनमें बिटामीन्स खनीजलवन भरपूर मातरा में वपस्तित रहते हैं जो हमें बिभिन्न रोगु से सुरक्षा प्रदान करते हैं ठीक है हमने पढ़ा है जो यह हमें विभिनो रोगों से बचाते हैं और इसलिए हमें इनको अपने आहार में सामिल करना चीए आगे देखेंगे अगला question question number 8 है खाद्य प्रकर्मन जिसमें अनाज का मांट चीनी में परिवर्थित होता है उसे क्या कहते है वो खाद्य प्रकर्मन जिसमें अनाज का मांट चीनी में परिवर्थित होता है उस परिकिर्या को हम क्या कहते है उस परिकिर्या को हम पकाना कहते है या भाब देना कहते है माल्ट करना कहते है या बेक करना कहते है question number 8 का सी राइट आंसर है जब हमारा खाद्य पदार्थ मार्ट यानि की चीनी में परिवर्टित होता है इस परिगिर्या को हम मार्ट करना कहते है question number 8 का सीरा एंट आंसर है PZT 2005 में पुछा गया question से ठीक है आगे देखेंगे आगे questions है question number 9 है काली चाय से हरी चाय बहतर होती है क्यों, हमें reason बताना है कि जो काली चाय होती है उससे जो green tea होती है हरी चाय हम green tea को बोलते है तो हरी चाय बहतर होती है क्यों होती है ये बताना है A option है, इसमें अधिक anti-oxidant पाय जाते है P option है, वह हल्की होती है C option है इसमें chlorophyll पाया जाते है और D option है वह देखने में सुन्दर होती है question number 9 का A right answer है जो काली चाय से हरी चाय यानि कि जो green tea होती है वो काली चाय से क्यों बहतर होती है क्योंकि इसमें अधिक antioxidant पाए जाते है ठीक है, antioxidant क्या होते है यह हम जानते है तो जो green tea होती है उसमें antioxidant पाए जाते है question number 9 का A right answer है और यह question प्रवक्ता एक्जाम 2015 में पूछा गया question से ठीक है, अब हम थोड़ा antioxidant के बारे में जानेंगे antioxidant क्या होते है काली चाय से बहतर हरी चाय होती है हरी चाय को माना जाते है क्योंकि हरी चाय में 10 से 40 is micrograms, polyphenons नामा पदार्थ पाई जाते है जो antioxidant का कारिय करता है black tea और green tea दोनों ही camelia, sinesis नाम के पेड के पतियों से बनाए जाते है चाहिए वो black tea हो या green tea हो दोनों ही किस से बनाए जाते है camelia, sinesis पेड के पतियों से बनाए जाते है लेकिन काली और हरी चाय में मुख्य अंतर यह हो है कि काली चाय फर्मेंटेशन से बनाई जाती है ठीक है जो काली चाय के जो हम पत्या बनाते हैं काली चाय के लिए वो फर्मेंटेशन परिकिरिया से बनाई जाती है जबकि हरी चाय को इस प्रोसेस से नहीं गुजनना पड़ जीए जब हम चाय के पत्यों को करते हैं तो उस से क्या होते है जो क्यमे लिया के पेड़ के पत्य है उसमें से क्या होता है है कई नैचुर्ण फायदे मंद ततों से बहार निकल जाते हैं और WHO के World Health Organization के अनुसार Fermentation से बने खाते बदाथो में Ethyl Carbonate Cancer कारक बन जाते है इस दिश्टी से भी Green Tea बहतर मानी जाते है Green Tea को क्यों बहतर माना जाते है WHO के Research के अनुसार अगर कोई भी भूजे बताते है वो Fermentation परिकिरिया से बनाया जा रहा है तो उसमें क्या होते है Ethyl Carbonate Cancer कारक बन जाते है तो इसलिए जो Black चाय होती है वो Green Tea से अच्छी नहीं मानी जाते है Green Tea को अच्छा माना जाते है ठीक है आगे देखेंगे अगला Question से हमारा Question No.10 है Question No.10 Question No.10 Question No.10 का D-Ride Answer है जो प्राकर्टिक और वानस्पति भोचबादारत होते है उनसे हमें ये सबी प्राप्त होते है खनीज लवन भी प्राप्त होते है वासा भी प्राप्त होते है और रोटीन भी प्राप्त होते है तो जो हमारा Question No.10 है उसका D-Ride Answer हो जाएगा टीज़टी दुआचार चार में पुछा गया Question से ठीक है आगे देखेंगे Question No.11 है निम्मे लिखित में निम्मे लिखित में ऐसे कि इसमें गैट्रोजनिक गठक नहीं होता है ठीक है ऐसा कौन सा गठक है जिसमें गैट्रोजनिक गठक नहीं होते है A option है पालक B option है बंदगोबी C option है फुलगोबी और D option है सलजम तो Question No.11 का D right answer है सलजम ऐसा होते है जिसमें गैट्रोजनिक गठक से नहीं पाए जाते है ठीक है और जो पालक है बंदगोबी है फुलगोबी है इनमें गैट्रोजनिक गठक पाए जाते है और जो गैट्रोजनिक गठक से होते है वो क्या होते है ये काफी हानी कारक घटक से होते हैं ये क्या करते हैं आयोडीन का और सोसन कर बढ़ा देते हैं हमारी बोटी में और जो thyroid hormones होते हैं उसकी जो केरिया होती है उसको ये परभावित करते हैं ठीक है पालक बंदुगोवी और फुलगोवी में जो गैटोजनिक्स घटक होते हैं ये हमारी thyroid गरंथी की जो केरिया होती है उसको परभावित करते हैं और ये कहानी कारक बदात होते हैं ठीक है तो जो सलजम होते हैं सलजम में गैटोजनिक्स घटक नहीं पाए जाते हैं आगे देखेंगे question number 12 है question number 12 है carotene nights के कारण होते है ठीक है carotene nights के कारण है d option है carotene nights के कारण होते है question number 12 का जो राइट आंसर है जो टमाटर का लाल रंग होते है वो लाइकोपीन के कारण होते है question number 12 का ए राइट आंसर है ठीक है और ये question कब पुछा गया है TZT 2013 में पुछा गया है अगला question देखेंगे सॉरी, अब हम जानेंगे कि जो टमाटर का लाल रंग होता है वो कैसे होता है टमाटर का लाल रंग उसमें मौजूद वर्णक लाइकोपिन के कारण होता है लाइकोपिन एक लाल चमकदार कैरोटीन इम कैरोटीनाइट वर्णक द्रवो और फैटी केमिकल्स है जो टमाटर के अलावा अन्य लाल फोलो इम सबजू जैसे लाल गाजर तरबूज और पपिते में पाये जाते है जबकि एंथोसाइनिन के कारण प्याज तथा गाजर का रंग गहरा लाल रंग होता है जो एंथोसाइन होता है उसके कारण प्याज और गाजर का रंग लाल होता है और टमाटर का रंग जो होता है इसमें मौजूद वर्णे लाईकोबीन के कारण होता है लाईकोबीन लाल रंग का चमकदार होता है ठीक है चमकदार पदार्थ होता है केरोटिनियम, केरोटिनाय, ड्रंग वर्नग और फैटी केमिकल्स हैं जो टमाटर के अलावा अन्य लाल फोलो इम सब्जू में भी पाये जाते हैं ठीक है उनमें किसमें काजर में तरभुजमा और पपिते में पाये जाते हैं आगे अगला questions देखेंगे, question number 13 है, सिरके में होता है, जो सिरका होता है, उसमें क्या होता है, A option है, Cetrics अमलो होता है, B option है, Lactic अमलो होता है, C option है, Hydrochloric अमलो होता है, D option है, Acetic अमलो होता है, जो सिरके में होता है, A option है, Acetic अमलो होता है, question number 13 का, D right answer है, सिरके में Acetic अमलो होत सिर्का का है सिर्का का रासाइनिक रूप से एसिटिक एसिट होता है सिर्का जो होता है वो रासाइनिक रूप से एसिटिक एसिट होता है लेकिन खाने वाला सिर्का आम तोरपा पारंपरी तरीके से बनाया जाता है जो खाने के लिए हम सिर्के का उप्योग करता है वो पारंपरे की रूप से बनाया जाता है सिर्का बनाने के लिए फलू के मीठे रस को कई दिनों तक उसे ऑक्सिडाई होने के लिए रख दिया जाता है इसके बाद धीरे धीरे खटा हो जाता है रसका खटापन एसिटिक एसिट बनने के कारण होता है सिर्का सिर्फ भोजन को स्वादिष्ट बनाने के अलावा भोजन के पाचन में भी साहिक होता है जो सिर्का होता है वो भोजन को स्वाधिस्टी तो बनाता है बनाता है उसके अतिरिकते है भोजन के पाचन में भी साहिक होता है ठीक है और इसमें एसिटी के एसिट होता है अगला question है question number 14 है खादय बदार्थों के कारे के आधारबन निम्मे लिखित को रक्षात्म खादय कहा जाता है खादय बदार्थों के कारे के आधारबन निम्मे को रक्षात्म खादय बदार्थों कहा जाता है सुरी यहां पर options गलत आगे हैं, options यह नहीं होंगे, option हमारे के हूँ, जो आए है यह गलत है, यह options नहीं होंगे, यहां पर option मैं बना देती हूँ, A, हरी सबजिया, B option है, गे हूँ, ठीक है, इन options को देखेंगे हम, और C option है, चावल, D option है, मडवा, ठीक है, वो question में टाइपिंग कलत हो गई है, option कलर लिखते हैं, question सही है, अब हम देखेंगे, ठीक है, A option में हरी सबजिया है, B option में गे हूँ है, C option में चावल है, और D option में मडवा है, question सही क्या पूछा गया है, खाद्य पतार्थों के कारे के अधार पर निम्मे लिखित को रक्षातमा खाद्य पतार्थों कहा जाता है, तो ऐसा कौन सा खाद्य पतारत होता है जो हमें हमारी रख्षय करता है A option है हरी पत्तेदा सब्जिया B option है गेहू C option है चावल D option है मॉडवा तो जो हमारी रख्षय करता है वो है हरी पत्तेदा सब्जिया हरी बत्तिदार सब्जू में सबसे अधिक क्या होता है बिटामिन्स होते हैं और खनीजलवन्स होते हैं इसलिए हमारी रक्षा करते हैं गेहू में क्या होता है? गेहू किसमें होता है? गेहू कार्वाहेडेड होता है कि हमको उर्जा देने का काम करते हैं मडवे में भीकाल परोटीन और वसा उर्जा देने का काम करते हैं लेकिन हमारी बॉडी के रक्षय करने का कार इंगा us पर्याम humanStar किसमा अधिक है कोड क्या अंसर जाएगा और नमबर 14 वर कश首先 अगला questions देखते हैं question number 15 है अभी कथन A है अभी कथन A क्या है इसको हम cut करतेंगे हरी पत्ते दा सब्जू का sorry हम question number 15 भी नहीं देखेंगे इसमें भी typing error हो गया तो इससे पहले हमने जो जो questions देखे उन questions को हमने अच्छे से समझ लिया है उनका answer क्या है question number 15 हम नहीं देखेंगे क्योंकि इसमें जो typing है वो थोड़ा गलत हो गया ठीक है तो अगर आपको मेरे वीडियो पसंद है तो please like, share, comment और subscribe करना ना भूले अगर आपको मेरे वीडियो थोड़ी से भी useful लगती है तो please like, share, comment और subscribe करना ना भूले मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई करें मिलते हैं